हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का doubtnut लाइव पे एंड सभी को very very good evening. And आज का जो लेक्चर है, ठीक है, उस लेक्चर के अंदर हम लोग अपना सेल डिवीजन वाला जो टॉपिक है उसको स्टार्ट करेंगे बेटा, ठीक है। सो अब क्या है क्या नहीं है उसके अंदर मैं आप लोगों को ज़रा बता देता हूँ, अभी एक मिनट रुक जाइए। और आज चलो जी, सो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग कह रहे थे कि सर सेल डिवीजन वाला जो पार्ट है वो छूट गया है। सो सर ने कहा कि चलो ठीक है कोई बात नहीं, सेल डिवीजन वाला पार्ट ऐसे थोड़ी ना छोड़ेंगे, सो आज करवा देते हैं आप लोगों को, ठीक है। सो अच्छे तरीके से हम लोग पढ़ लेंगे उसको। ओके चलिए जी, ठीक है, एक मिनट मेरे को कुछ चीज़ें यहाँ पे ज़रा देखनी है। ओके ठीक है, हाँ जी, तो सेल डिवीजन वाला पार्ट जो है आज आप हम लोगों को करवाएंगे, ठीक है। एंड उसको हम देख लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत हो चुका है, आ, आपको लिंक मेल कर देते हैं हम, यूट्यूब पे स्टार्ट कर दीजिए क्लास, ठीक है। चलो तो यहाँ पे आप तब तक सेल को डिवाइड होते हुए देखो, ठीक है, ठीक है, ओके। सो ठीक है भाई, हम आज की क्लास जो है शायद ये यूट्यूब पे नहीं जा पाएगी, हम इसको क्या कहते हैं ऐप पे ही कंटिन्यू करते हैं और चीज़ों को थोड़ा ध्यान से समझते हैं, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि ऐप वाले बच्चे जो हैं आ गए होंगे क्लास में, ठीक है। और दूसरी बात ये कि हमने आप लोगों को दिया था कुछ होमवर्क, तो क्या होमवर्क था वो, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है। देखते हैं कि कितने बच्चों ने यहाँ पे होमवर्क भेजा है। फिलहाल जब मैंने चेक किया था सो मेरे को यहाँ पे एक ही बच्चे का होमवर्क दिख रहा था, ठीक है, और वो थे हमारे इंजीनियर लवकुश। अब इस वाली क्लास में अगर किसी ने होमवर्क भेजा है नहीं भेजा तो उसका हमें पता नहीं, ठीक है, वो देख लेंगे हम लोग। चलो यूट्यूब पे मत स्टार्ट करिए, रहने दीजिए, ठीक है। सो यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं अब मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, उसके बाद फिर हम देखते हैं। हाँ, सो यहाँ पे अक्षया ने भी मेरे को होमवर्क भेजा है, आशीष ने भी भेजा है। एंड यार ये तो जो नंबर है ये तो कम है, क्योंकि अभी मैं यहाँ पे देख रहा हूँ और यहाँ पे मतलब मेरे को कल सिर्फ एक बच्चे का होमवर्क आया है, किसका, इंजीनियर लवकुश का, और दूसरा जो होमवर्क आया है वो यहाँ पे कुछ दो बच्चे का और आया है। मतलब ऐसा क्या, कल सारे इतने बच्चे कह रहे थे हमारे कि हाँ सर हम होमवर्क कर होमवर्क करके भेज देंगे, हम होमवर्क करके भेज देंगे। ये तो बहुत ही गलत बात है, आप लोग होमवर्क करके नहीं दे रहे हैं एंड आप लोग क्या कहते हैं सिर्फ ये सारी चीज़ें कर रहे हैं, मतलब कि ये तो बहुत ही गलत बात है भाई, ऐसे थोड़ी ना करते हैं। बताओ क्या करें। हमने सोचा था कि आप लोगों को इतने अच्छे से हम लोग cell cycle and cell division कराएंगे, मतलब फिर तो सब कुछ वेस्ट है यार। देखो जब टीचर मेहनत कर रहा है एंड आप लोग मेहनत नहीं कर रहे हैं, और तो ये मुझे लगता है कि सब कुछ वेस्ट है। फिर इसमें ना आपका बेनिफिट है ना हमारा बेनिफिट है, कुछ नहीं है यहाँ पे। मैं आप लोगों को आज क्या कहते हैं माइटोसिस पढ़ाने वाला था एंड सब कुछ चीज़ें करवाने वाला था, ठीक है। सो यहाँ पे आप बात क्या करें बताइए यार, तीन बच्चों के होमवर्क का मैं क्या करूंगा, जबकि हमारी क्लास में इतने सारे बच्चे जो हैं रेगुलर आते हैं। एंड you are like कि यार मतलब कि होमवर्क नहीं भेजा, ये नहीं करा, मैं उस मैं कुछ नहीं सुनूंगा। आज ये दूसरा दिन था और ये दूसरी वाली मतलब ये दिक्कत बहुत ख़राब है यार, मतलब बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। मेरे को यहाँ पे लास्ट वाली क्लास में अगर मैं चेक करूँ सो पता नहीं उसके बाद किसी का होमवर्क आया है या नहीं आया है। हो सकता है किसी के कमेंट्स जो वगैरह जो हैं वो अपलोड नहीं हुए होंगे, ठीक है। मतलब मुझे यहाँ पे लास्ट होमवर्क जो है लवकुश का ही दिख रहा है और किसी का तो होमवर्क नहीं दिख रहा है। क्यों भाई होमवर्क क्यों नहीं आता है यार? आप लोगों को बोल रखा है कि फिर केस अगर कल की क्लास में नहीं मिल रहा तो आज आपकी क्लास में, आज की क्लास में भेज दीजिए। सो ये ऐसी दिक्कतें क्यों हो रही है? एक बारी मैं देखता हूँ, क्योंकि सब बच्चों का होमवर्क मेरे पास नहीं पहुँचा है, सिर्फ तीन बच्चों का ही होमवर्क मेरे पास आया है। And now students are saying कि हाँ सर हमने कर दिया है, हमने कर दिया है। बाकी ठीक है, आज मैं आप लोगों को क्या क्या करवाने वाला हूँ तो पहले ये देख लो, ठीक है। एक बारी ब्रीफ ओवरव्यू देख लो। सो सेल डिवीजन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बेटा, ये क्रोमोसोम आप लोगों के सामने बना हुआ दिख रहा होगा, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे देखो सेल डिवीजन जो है उसमें दो चीज़ें होती हैं, माइटोसिस और मियोसिस। क्या होता है माइटोसिस और मियोसिस, थोड़ा ध्यान से देखेंगे। ये जो आप लोगों के सामने सेल डिवीजन होता दिखेगा, ठीक है, ये होता है हमारा माइटोसिस। माइटोसिस में और मियोसिस में क्या फ़र्क है, एक बारी अगर आप खुद वीडियो देखेंगे तो ध्यान से ऑब्जर्व करना। यहाँ पे ये देखिए, ये हमारे चारों मतलब क्रोमोसोम्स दिखाए गए हैं, यहाँ पे चार दिखाए गए हैं, होते बहुत ज़्यादा है बट दिखाए यहाँ पे चार गए हैं, ठीक है। सो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये देखो क्रोमोसोम्स जो है ना यहाँ पे अलग अलग हो रहे हैं, ओके। चलो ध्यान से देखो, ओके, यहाँ पे क्रोमोसोम्स आप लोगों को अलग होते हुए दिखाई देंगे एंड यहाँ पे अब सेल अलग हो जाएगा पूरा का पूरा। दिस इज अपना माइटोसिस। सो अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि यार इनिशियली अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि यहाँ पे हम्म अब जैसे कि यहाँ पे आ जाओ, अभी यहाँ पे इस सेल के अंदर कितने क्रोमोसोम आप लोगों को दिख रहे हैं, नंबर बताइए मुझे। अभी आप लोगों को सेल के अंदर कितने क्रोमोसोम दिख रहे हैं, जल्दी से आराम से नंबर बताइए, कितने नंबर दिख रहे हैं आप लोगों को, चलो बताओ। सेल में अगर आप लोग देखेंगे ध्यान से तो इसके अंदर कितने क्रोमोसोम दिख रहे हैं, ठीक है। सो जाहिर सी बात है कि सबका जवाब होगा सर चार दिख रहे हैं। अच्छा, अब ये थोड़ा सा और डिवाइड होने के कगार पे जा रहा है, ये देखो अब ये सेल जो है डिवाइड होने जा रहा है। तो डिवाइड होते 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 अब फाइनली यहाँ पे देखो सेल जो है डिवाइड हो जाएगा। तो मैं इस वीडियो को पॉज करूंगा, ठीक है, ओके। सो यहाँ पे अब मैंने सेल को रोक दिया, अब मैंने सेल को रोक दिया, बीच में से आप मैं इसको पूरा डिवाइड होने देता हूँ, रुको। हाँ, ये सेल जो है पूरा का पूरा डिवाइड हो गया। अब यहाँ पे आप लोगों को दो सेल दिख रहे हैं। अब कितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं आप लोगों के सामने, अब कितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं? आप कहेंगे सर आधे आधे ही हैं, लेकिन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हमारे चार ही हैं। मैं दोनों सेल की पूछ रहा हूं, दोनों सेल में कितने कितने हैं? आप कहेंगे सर दोनों सेल के अंदर चार चार नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं। इस बात से एग्री करते हो ना? यहाँ पे तो ऐसा कुछ नहीं है ना जिसमें आप लोगों को लग रहा हो कि नहीं सर आप झूठ बोल रहे हो। भाई तुम लोगों को साफ दिखा रहा हूं मैं कि किस तरीके से काम हमारा चलता है, ठीक है। सो आप लोग ये नहीं कह सकते हैं कि हाँ भाई अपना जो यहाँ पे दिक्कत है नहीं है, मतलब कि यहाँ पे आप ये नहीं कह सकते सर आप झूठ बोल रहे हैं, आपको सारी चीज़ें साफ साफ हम दिखा रहे हैं। दोनों सेल के अंदर चार चार क्रोमोसोम्स हैं। अच्छा, दूसरी बात अगर आप यहाँ पे हम देखेंगे, दूसरी बात, अब एक और चीज़ मेरे को दिखाना है आप लोगों को, एक और एनिमेशन दिखाना है मुझे, वो है हमारा बेसिकली मियोसिस का। मियोसिस में क्या हो रहा है, माइटोसिस में क्या हो रहा है, अभी आप लोग उस चीज़ के ऊपर ध्यान ना दीजिए। मैं आप लोगों को बस एक बेसिक डिफरेंस बताने जा रहा हूं, सो उस चीज़ को आप देख लेना। एक मिनट रुको, मैं उस पर लगा देता हूं, ठीक है। अभी मैं आप लोगों को एक और एनिमेशन दिखाऊंगा, सो उस चीज़ का ध्यान रखना, ओके। एक मिनट रुको, मैं आपको आप लोगों को एक और एनिमेशन जो है यहाँ पे दिखाना है और हम वो देख लेते हैं, फिर उसके बाद आप मुझे खुद ही बता दोगे कि हाँ सर ये डिफरेंस है मियोसिस में और माइटोसिस में। जो बेसिक डिफरेंस होता है, बेसिक आइडिया जो है यहाँ पे माइटोसिस का मियोसिस का, वो आप लोगों को मिलने जा रहा है। इसको फिर हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए जी, सो सारे बच्चे जो है खुद एग्री कर रहे हैं कि हाँ सर यहाँ पे हमारा ऐसा था, यहाँ पे हमारा ऐसा था। सो एक मिनट रुकिए, मैं अब उसको फिर से यहाँ पे लगा देता हूँ। हाँ जी, सो ये अब मैं आप लोगों को मियोसिस के बारे में चीज़ें दिखाने जा रहा हूँ। ये देखो, मियोसिस में अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, ये यहाँ पे अपना एक सेल है, ठीक है। इस सेल के अंदर आप लोगों को यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि भाई यहाँ पे चार क्रोमोसोम्स हैं, ठीक है। इसमें भी चार क्रोमोसोम्स हैं, दिख रहे हैं, यहाँ पे दिख रहे हैं। इसके अंदर भी यहाँ पे चार क्रोमोसोम्स आप लोगों को दिखेंगे, ठीक है। अच्छा जी, आगे अगर आ जाए यहाँ पे हम, यहाँ पे आप लोगों को चार क्रोमोसोम्स दिखे। एक मिनट रुको, मेरे ख्याल से इसमें पूरा होगा। हाँ, सो यहाँ पे अगर आप देखेंगे ध्यान से बेटा, तो इसमें भी आप लोगों को चार क्रोमोसोम्स दिख रहे हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से, ठीक है, दिख रहे हैं। कोई परेशानी तो नहीं है, ऐसा तो नहीं है ना किसी मतलब कोई बच्चा बोले कि नहीं सर हमें नहीं दिख रहा है, मेरे ख्याल से दिख तो रहा ही होगा सबको, ओके। चलो अब अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, इसको जूम किया जा रहा है, इसको जूम किया जा रहा है, ठीक है। और थोड़ा सा देखो, ध्यान से देखो, यहाँ पे अभी डिवीजन होगा, ठीक है, यहाँ पे अभी डिवीजन होगा, क्रोमोसोम्स जो है अलग अलग जा रहे हैं। तो आप लोग अब यहाँ पे क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं कि अब जब यहाँ पे सेल डिवाइड कर रहा है, अब जब यहाँ पे अपना सेल डिवाइड कर रहा है, तो दोनों सेल के अंदर कितने कितने क्रोमोसोम्स गए भाई? मैं बिल्कुल साइड हट गया, दिख रहा होगा आप लोगों को, मैं आ तो नहीं रहा ना सामने, हाँ, सो मैं बिल्कुल साइड हट चुका हूं यहाँ पे। अब दोनों सेल के अंदर कितने कितने क्रोमोसोम्स आप लोगों को दिख रहे हैं ये बताइए।
जल्दी से बताओ। अब आप लोग कहेंगे सर दोनों सेल के अंदर दो दो क्रोमोसोम्स जो हैं हम लोगों को दिख रहे हैं। सो, बेटा जी मैं यही आप लोगों को बेसिक बात समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि माइटोसिस के दौरान नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स जो है, ठीक है, वो सेम रहा है। पहले चार क्रोमोसोम्स थे, बाद में भी चार क्रोमोसोम्स थे। मेयोसिस के दौरान नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स पहले चार था लेकिन अब दो दो हो गया है। तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट तो ये। दूसरा, अगर किसी बच्चे ने ध्यान से देखा होगा यहाँ पर, तो यहाँ पे एक बीच में ये देखो ये चीज दिखाई थी कि दो क्रोमोसोम्स पास पास आए, ठीक है, और इनके बीच में थोड़ा सा कुछ तो एक्सचेंज हुआ सामान, ठीक है। एक मिनट रुको, एक मिनट, मैं इसको थोड़ा सा, हाँ थोड़ा सा आगे लेके चलता हूँ मैं इसको, फिर आप लोग देखना। हाँ, सो यहाँ पे देखो, अगर आप लोगों ने यहाँ पे ध्यान से देखा होगा बेटा जी, तो इसमें आपको क्या दिख रहा है कि यार इस वाले क्रोमोसोम से, किस वाले क्रोमोसोम से, इस वाले क्रोमोसोम से थोड़ा सा सामान इस वाले क्रोमोसोम पे जा रहा है और इस वाले क्रोमोसोम से थोड़ा सा सामान इस वाले क्रोमोसोम पे जा रहा है, ठीक है। बेटा क्रोमोसोम के बीच में एक्सचेंज ऑफ मटेरियल हो रहा है। इसको मैं भी फिर से दिखाऊंगा। इसमें यहाँ पे क्या हो रहा है, एक्सचेंज ऑफ मटेरियल हो रहा है। एक बार इसको प्ले करके देख लेते हैं, रुको मैं थोड़ा सा पीछे करके यहाँ पे इसको प्ले करके दिखा देता हूँ आप लोगों को। अगर आप लोग यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखते हैं, सो अभी ये खुद से जूम हो जाएगा। ये देखो जूम हुआ, दो क्रोमोसोम्स आपस में ऐसे आकर के जुड़ गए हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे थोड़ा सा एक्सचेंज हो जाएगा सामान का, थोड़ा सा जेनेटिक मटेरियल जो है एक्सचेंज हो जाएगा। और ये देखो अब ये क्रोमोसोम एक दूसरे से दूर जाएंगे, अब क्रोमोसोम एक दूसरे से दूर दूर जा रहे हैं। और इसको मैं यहीं पे जरा पॉज कर देता हूं। यहाँ पे अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे बेटा जी, सो आप लोगों को यहाँ पे क्या दिखाई देगा कि यार इस वाले क्रोमोसोम के अंदर थोड़ा सा ब्लू पार्ट है एंड इस वाले क्रोमोसोम के अंदर थोड़ा सा रेड पार्ट है। ये दिख रहा है ना? हाँ दिख रहा है, विजिबल है। सो आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है कि रेड वाले क्रोमोसोम के अंदर थोड़ा सा ब्लू पार्ट है और ब्लू वाले क्रोमोसोम के अंदर थोड़ा सा रेड पार्ट है। बेटा जी मियोसिस के अंदर एक्सचेंज होता है डीएनए का, और यही रीजन है कि जब मियोसिस होता है तो बेसिकली हमें अलग-अलग कह सकते हैं कि जब मियो, मतलब आप इतना समझ लो कि मियोसिस में एक्सचेंज होता है जेनेटिक मटेरियल का। तो एक तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स आधे हो रहे हैं, दूसरा क्या हो रहा है, जेनेटिक मटेरियल का एक्सचेंज हो रहा है। दूसरा क्या हो रहा है, जेनेटिक मटेरियल का एक्सचेंज हो रहा है। तो ये जो पॉइंट्स हैं, ये पॉइंट्स मेरे को आप लोगों को दिखाने थे कि this is how meiosis and mitosis are different. Okay, क्योंकि ये आप लोगों के लिए जानना जरूरी था। अब आप लोगों को ब्रीफ आइडिया मिल चुका है कि हाँ यार मियोसिस में ये हो रहा है, माइटोसिस में ये हो रहा है। अब मैं आप लोगों को कुछ भी चीज बोलूँ, आप लोगों के दिमाग में डायरेक्टली वो हिट करेगा कि हाँ सर ने ये बात बोली थी, सर ने ये बात बोली थी। अब अपना सेल यहाँ पे डिवाइड कर रहा है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स देखो कितने हो गए हैं, आधे आधे हो गए हैं, ठीक है। नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हमारे आधे आधे हो गए हैं। सो, अब ये जो है हमारा माइटोसिस में और मियोसिस के अंदर थोड़ा सा मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगा डिटेल में, तो आप लोगों को उसको समझना पड़ेगा, ठीक है। जो मैं यहाँ पे एक मिनट रुको, हाँ, यहाँ पे आ जाते हैं अपनी पीपीटी पे। सो, उम्मीद करते हैं कि आपके दिमाग में ये चीज़ जा चुकी है। एंड आगे बढ़ने से पहले, ठीक है, आगे बढ़ने से पहले, ओके, मैं आप लोगों के सामने आ, कुछ अनाउंसमेंट्स करूंगा एंड उसके बाद विल मूव आगे। क्लास नाइन्थ का एक वीआईपी कोर्स जो है बेटा आप लोगों के लिए लॉन्च किया जा चुका है। इस वीआईपी कोर्स के अंदर आप लोगों को क्या मिल रहा है, रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलेंगे, PDF notes, time table, homework, test, NCERT solutions, previous years papers and दूसरी बात क्या है, बुक्स मिलेंगी फॉर आप लोगों को, रेफरेंस बुक्स मिलने वाली हैं, ठीक है। नेक्स्ट टॉप टीचर्स आप लोगों को पढ़ाने वाले हैं ताकि आप लोगों के बेस्ट रिजल्ट्स आएँ, डाउट क्लियरिंग सेशंस लगेंगे, स्टडी मटेरियल भी आप लोगों को मिलेगा। ओके, ये सारे के सारे टीचर्स हैं जो आप लोगों को इस वीआईपी कोर्स के अंदर पढ़ाने जा रहे हैं एंड आप लोगों का पूरा कोर्स जो है टाइम से ख़त्म करवा दिया जाएगा। ओके, बहुत सारे बच्चों ने कोर्स को ऑप्ट किया था, काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था। doubtnut हमारा नंबर वन डाउट सॉल्विंग इंस्टीट्यूट है, तो यहाँ पे आपको हर एक क्वेश्चन का वीडियो सोल्यूशन मिलेगा। ओके, दूसरी बात ये कि चैट का और कॉल का ऑप्शन भी है, तो आप अपने जो भी कोर्स रिलेटेड डाउट्स हैं उनको आप चैट पे या कॉल करके पूछ सकते हैं कि हाँ भाई इस कोर्स में क्या करना है क्या नहीं करना है, ठीक है, आप सब देख सकते हैं। कैश ऑन डिलीवरी भी अवेलेबल है, तो आपके कोर्स का जो डिलीवरी है आपको ऐसे ही मतलब घर तक पहुंच जाएगा, आपको ऐसा नहीं है कि पहले पैसे देने हैं फिर वो होगा, आपको कोर्स दिया जाएगा, आपको फिर पैसे देने हैं। तो कैश ऑन डिलीवरी आप लोगों के लिए अवेलेबल कर दिया गया है अब, जो कि पहले नहीं था, ठीक है। दूसरी बात, आ, इसका पोल जाएगा आपकी स्क्रीन पर, उस पोल का जल्दी से आंसर करो एंड फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट थिंग इज दैट कि doubtnut का जो हमारा यूट्यूब चैनल है क्लास सिक्स टू टेंथ, वहाँ पे फिर से हम क्या कहते हैं एक टीचर्स की पाठशाला का एपिसोड थर्ड करने वाले हैं, तो उस एपिसोड में डेफिनेटली आना है सबको, ठीक है। सैटरडे को पाँच बजे हमारा ये टीचर्स की पाठशाला होता है। उम्मीद करते हैं कि क्या कहते हैं आप लोगों को मज़ा आएगा, तो जो भी अपने क्वेश्चंस वगैरह होंगे सब पूछ लेना टीचर्स वगैरह से, ठीक है। चलो, और एक इंग्लिश का भी हमारा स्लाइड था जो कि हम भूल चुके हैं उसको लगाना, बट कोई बात नहीं, ठीक है। यहाँ पे आ जाते हैं डायरेक्टली। इंग्लिश स्पीकिंग का भी एक वीआईपी कोर्स आप लोगों के लिए लॉन्च किया जा चुका है, तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। नाउ सबसे पहले अब हम डिस्कस करते हैं किसके बारे में, माइटोसिस के बारे में, ठीक है। बेसिकली क्या है, देखो यार, एक सवाल तो ये आता है कि ये सर आप सेल डिवीजन पढ़ा रहे हैं, सेल डिवीजन पढ़ा रहे हैं, ये सेल डिवीजन जरूरी क्यों है? यार एग्जाम्पल के तौर पे हम लोगों के घर वाले जो हैं, यानी कि पापा जो हैं जॉब पर जाते हैं। क्यों जाते हैं जॉब पर पे? ताकि पैसे कमा लें, है ना। अच्छा सर, आ, मतलब मेरा एक सिंपल सा सवाल है आप लोगों से कि बेटा रोज रोज जॉब पे जाने की क्या ज़रूरत है, एक ही दिन में पैसा कमा लेते हैं और फिर जॉब पे जाने की ज़रूरत नहीं है। आप कहेंगे सर पैसे तो ख़त्म हो जाते हैं ना, पैसे तो खर्च हो जाते हैं, तो फिर पापा को अगले दिन फिर से जाना पड़ता है पैसे कमाने के लिए। सो उसी तरीके से हमारा जो सेल है, मतलब हर एक चीज़ की एक वो होती है, लिमिट होती है। उसी तरीके से हमारे जो बॉडी के अंदर सेल्स होते हैं उनकी एक उम्र है कि हाँ यार कि अब ये सेल जो है हमारा वो क्या नहीं कर सकता, वो इससे ज़्यादा जी नहीं सकता। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप इंसानों की भी एक लाइफ टाइम माने या लाइफ स्पैन माने, लाइफ स्पैन यानी कि कितने टाइम तक वो जिंदा रह सकते हैं, तो 60 साल या 70 साल तक आजकल मैक्सिमम लाइफ स्पैन है। अगर डॉग के लाइफ स्पैन की बात करें तो 15 से 20 साल तक एक डॉगी जो है वो जिंदा रह सकता है। उसी तरीके से हमारे जो सेल हैं, ठीक है, उनकी भी एक एज होती है, वो भी एक एज के बाद जा करके, कुछ टाइम के बाद जा करके ख़राब हो जाते हैं। और अलग अलग सेल की अलग अलग एज होती है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपकी बॉडी के अंदर जो आरबीसी रेड ब्लड सेल्स हैं 3 महीने तक जिंदा रहते हैं, तो उसके बाद अगर वो मर जाएंगे तो उनको रिप्लेस करने के लिए कोई होना चाहिए ना। उनको अगर आपकी बॉडी के अंदर सारे सेल्स खत्म ही होते रहेंगे तो फिर आपकी बॉडी तो एक दिन टाइम जा करके पूरी की पूरी इतनी सी हो जाएगी, कुछ बचेगा ही नहीं। तो सेल को रिप्लेस करने के लिए, ठीक है, ओल्ड सेल्स को, किसको, ओल्ड सेल्स को, ठीक है, डेड सेल्स को या इंजर्ड सेल्स को रिप्लेस करने के लिए होता है क्या, सेल डिवीजन, ठीक है, होता है सेल डिवीजन। और क्या बनाने के लिए, रिप्रोडक्शन के लिए भी कह सकते हैं होता है हमारा सेल डिवीजन। रिप्रोडक्शन के दौरान कुछ खास सेल्स बनते हैं जिसको हम कहते हैं गैमीट्स, वो बनाने के लिए यूज होता है सेल डिवीजन। आप लेंगे, आप कहेंगे सर ये क्या है गैमीट्स, अभी बताते हैं, थोड़ा सा सब्र रखिए, सब आप लोगों के सामने आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, दो तरीके के सेल डिवीजन होते हैं, एक तो माइटोसिस, दूसरा होता है मियोसिस। माइटोसिस का एज सच कुछ खास रोल नहीं है, इसका सिर्फ सिंपल सा काम है क्या, ये सिर्फ ग्रोथ वगैरह पे, ग्रोथ वगैरह में पार्टिसिपेट करता है। ग्रोथ वगैरह में या कैसे, जैसे कि आपको सेल का नंबर बढ़ाना है तो माइटोसिस हो गया, ठीक है। आ, अगर कोई बॉडी का पार्ट जो है डैमेज हो गया, उसके सेल्स के अंदर माइटोसिस करवा दिया, वो हो गया। यहाँ पे number of chromosomes, number of chromosomes, chromosomes and यहाँ पे सारी चीजें कह सकते हैं सेल जो होता है, जो अपना ये सेल बन रहा है वाया माइटोसिस, ये सेम होता है as parent cell, same as parent cell, ठीक है, ये सेम होता है as same as parent cell, okay. तो ये जो है आप सेम कह सकते हैं, आइडेंटिकल भी कह सकते हैं, ये पापा की तरह, पापा सेल की तरह या मम्मी सेल की तरह एकदम आइडेंटिकल होता है, ठीक है, आइडेंटिकल होता है। आइडेंटिकल की स्पेलिंग जरा सही कर देते हैं हम, आइडेंटिकल, आइडेंटिकल होता है, ठीक है।
तो इसमें क्या है कि जैसे कि if in case आपका कोई रेड ब्लड सेल या आपकी स्किन का सेल कोई डैमेज हो गया, अब यार स्किन के सारे के सारे सेल्स तो एक जैसे हैं ना, ऐसा तो नहीं है कि यहाँ पे सेल अलग तरीके का है, यहाँ पे सेल अलग तरीके का है, सारे के सारे सेल एक जैसे हैं ना। अगर दिल की बात करें तो दिल एक तरीके के सेल से बना है ना, तभी तो आप कहते हैं कि भाई सेल्स कंबाइन करके टिश्यूज बनाते हैं, टिश्यूज कंबाइन करके ऑर्गन बनाते हैं। सो बेसिकली ऑर्गन्स जो होते हैं वो एक ही सेल के बनते हैं ना। हाँ, दिल के अंदर सेल अलग है, स्किन के सेल, स्किन के सेल अलग है, वो मान सकते हैं, बट पर्टिकुलरली ऑर्गन्स जो होते हैं वो तो सिमिलर सेल्स के बनते हैं ना, तभी तो आप कहते हैं group of similar cells performing similar function, उसको हम टिश्यूज कहते हैं। तो दिल का तो एक सिंगल सेम ही सेल से बना है ना। तो यूजुअली जो माइटोसिस होता है, ठीक है, एक मिनट यहाँ पे मैं नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेम लिख दूं। हाँ, यूजुअली माइटोसिस जो होता है ये सिर्फ हर एक पर्टिकुलर चीज की ग्रोथ, मतलब पर्टिकुलर टिश्यूज की या ऑर्गन्स की ग्रोथ करवाता है, ठीक है। अगर ज़्यादा दिक्कत है तो उसका अगर सेल खराब हो गया रिपेयर करवा देगा। एग्जाम्पल के तौर पे कभी आप लोगों को चोट लग जाती है, हाथ जल जाता है, तो उस जगह का रिपेयर करवा देगा, ठीक है। माइटोसिस का इतना काम नहीं होता है, माइटोसिस जो है उसका ये मतलब रिप्रोडक्शन वगैरह में कुछ खास रोल नहीं होता है। वो ओल्ड, डेड और इंजर्ड सेल्स को क्या करता है, रिप्लेस करवाता है। उसका हमारा क्या कहते हैं रिप्रोडक्शन में कोई रोल नहीं होता। आप कहेंगे सर रिप्रोडक्शन में कैसे रोल हो सकता है, ठीक है, उसके बारे में भी हम लोग अब बात करने जा रहे हैं। अगर आप लोग आगे आएंगे यहाँ पे देखिए माइटोसिस मियोसिस के अंदर, सो मियोसिस में देखो बेटा होता क्या है ना, पहली बात मियोसिस सिर्फ और सिर्फ कब होता है, जब गैमीट्स बनने होते हैं, जब रिप्रोडक्शन होने, आप इसको ऐसा रखो, जब गैमीट्स बनने वाले होते हैं, जब गैमीट्स बनने वाले होते हैं। गैमीट्स क्या है, गैमीट्स क्या है, special reproductive cells, special reproductive cells, special reproductive cells, okay. ये जो सेल्स होते हैं ये आपस में फ्यूज करते हैं, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे एक सेल बनता है मेल के अंदर, एक सेल बनता है फीमेल के अंदर। ये सेल जो होते हैं ये आपस में फ्यूज करते हैं और एक नया इंडिविजुअल बनाते हैं, नया इंडिविजुअल बनाते हैं। आप लोगों ने रिप्रोडक्शन का डेफिनेशन कभी ना कभी सुना होगा, ठीक है, रिप्रोडक्शन का डेफिनेशन कभी ना कभी सुना होगा, ठीक है। अच्छा, एक पॉइंट और मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा कि जैसे कि हम कह रहे हैं कि भाई ये हमारा पेरेंट सेल है, जिसके अंदर डिवीजन होता है उसको हम कहते हैं पेरेंट सेल, और जो सेल्स बनते हैं डिवीजन होने के बाद जो सेल्स बनते हैं उसको हम कहते हैं डॉटर सेल्स। तो प्लीज़ इस चीज़ को याद रखेंगे कि पेरेंट सेल और डॉटर सेल क्या होता है। और माइटोसिस में यहाँ पे आप डायग्राम के थ्रू भी देख सकते हैं बेटा कि यहाँ पे इनिशियली कितने क्रोमोसोम्स थे, चार क्रोमोसोम्स थे, एंड डिवीजन होने के बाद भी नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स चार ही रहे हैं, नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स चार ही रहे हैं। और रेड क्रोमोसोम्स अपना पूरा का पूरा सेपरेट है, व्हाइट क्रोमोसोम अपना पूरा का पूरा क्रोमोसोम सेपरेट है। ऐसा नहीं है कि रेड के साथ थोड़ा वाइट वाइट मिक्स हो गया है या व्हाइट के साथ थोड़ा सा रेड मिक्स हो गया, सब का सब सेपरेट है। अगर आप यहाँ पे आएंगे मियोसिस के अंदर तो यहाँ पे देखो ऑलरेडी इन्होंने तो वैसे ऑलरेडी दिखा दिया है कि हाँ भाई रेड के अंदर थोड़ा सा व्हाइट पोर्शन आ गया है, व्हाइट के अंदर थोड़ा सा रेड पोर्शन आ गया है, बट इनिशियली ऐसा नहीं होता है। इनिशियली क्रोमोसोम्स पूरे के पूरे रेड होते हैं, पूरे के पूरे व्हाइट होते हैं। बाद में जैसे कि मैंने आप लोगों को उसमें एनिमेशन में दिखाया था कि बाद में क्या होता है कि रेड के अंदर थोड़ा सा व्हाइट पोर्शन, व्हाइट के अंदर थोड़ा सा रेड पोर्शन क्रॉस हो जाता है, मिक्स हो जाता है, ठीक है। सो बेटा जी जो मियोसिस होते हैं ना, कब होता है? सिर्फ जब गैमीट्स बनने हो, जब स्पेशल सेल्स बनने हो। अब ये गैमीट्स क्या होते हैं? ऐसे सेल्स जिनके फ्यूजन से एक नया ऑर्गेनिज्म बनता है, ठीक है, ऐसे सेल्स जिनके फ्यूजन से एक नया ऑर्गेनिज्म बनता है। एग्जाम्पल के तौर पे जब ह्यूमंस के अंदर एक नया ऑर्गेनिज्म बनाना होता है, ठीक है, आप लोगों ने स्पर्म का, आप लोगों ने स्पर्म का नाम सुना होगा। मैंने आप लोगों को सेल डिवीजन में बताया, सेल वाले चैप्टर में बताया था कि स्मॉलेस्ट सेल जो होता है ह्यूमंस के अंदर स्पर्म होता है, और ओवा जो होता है या एग जो होता है ये हमारा लार्जेस्ट सेल होता है किसका, ह्यूमंस के अंदर। तो स्पर्म और मेल एक तरीके के गैमीट्स हैं, ये जब फ्यूज करते हैं तो एक नया इंडिविजुअल बनता है जिसको हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। Process of forming of new individual from the pre existing organism, उसको हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। अगर दो पेरेंट इन्वॉल्व है, जैसे कि यहाँ पे मेल और फीमेल इन्वॉल्व है, तो उसको हम क्या कह देंगे, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हमारा सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। सेक्सुअल में दो होते हैं, एसेक्सुअल में सिंगल होते हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पे जैसे कि आप लोग जो हैं, ठीक है, आप लोग जो हैं, आपके केस में क्या है कि भाई हम ह्यूमंस हैं, ह्यूमंस के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, यानी कि दो पेरेंट होते हैं, एक मेल होता है एक फीमेल होता है। कभी आपने ये सोचा है कि सर हम जो हैं हमेशा अपने मॉम डैड से अलग ही क्यों होते हैं? नहीं सोचा होगा, और सोचा है तो उसका लॉजिक जो है बेटा यही है। अगर आप लोग यहाँ पे ध्यान से देखेंगे सो ये जो यहाँ पे क्रॉस हो, मतलब ये जो एक्सचेंज ऑफ जेनेटिक मटेरियल होता है, जब मेल और फीमेल गैमेट मतलब बनते हैं तो उस दौरान मियोसिस होता है, और मियोसिस के दौरान मैंने आप लोगों को दिखाया क्या कि एक क्रोमोसोम से दूसरे क्रोमोसोम में थोड़ा सा डीएनए जो है एक्सचेंज हो रहा है। उस एक्सचेंज की वजह से हमारे अंदर नए करेक्टर्स आते हैं, हमारे अंदर एक नया चेंज आता है, ठीक है। हम कभी भी अपने पेरेंट की तरह नहीं दिखते हैं। क्यों नहीं दिखते हैं? सिर्फ इसी वजह से दिखते हैं। लेकिन माइटोसिस के अंदर ऐसा नहीं होता है। माइटोसिस के अंदर हमेशा आप लोगों को, मैंने यहाँ पे लिखा है, क्या देखने को मिलेगा? आइडेंटिकल सेल, सेम सेल देखने को मिलेगा। लेकिन इन केस ऑफ मियोसिस यहाँ पे सेल जो होते हैं अलग हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि जाहिर सी बात है कि उसके अंदर, उसके अंदर जो डीएनए था उसमें जब चेंज आ गया है, और डीएनए के डीएनए ही सारे के सारे करेक्टरिस्टिक्स कंट्रोल करता है, तो जाहिर सी बात है कि जब डीएनए ही चेंज हो गया तो सेल भी चेंज हो जाएगा।
ओके, एक पॉइंट और, अगर आप माइटोसिस में देखेंगे तो यहाँ पे नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स कितने थे, चार थे। अपने को यहाँ पे कितने मिले, बाद में भी चार ही मिले। अगर आप यहाँ पे देखेंगे in case of meiosis number of chromosomes कितने थे, चार थे, एंड अब नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स कितने हो गए, दो हो गए, यानी कि हाफ हो गए, नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हाफ हो गए हैं। ठीक है, जो टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर, अगर मान लो कि यहाँ पे चार क्रोमोसोम हैं तो टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर जो होते हैं उसको हम कहते हैं डिप्लॉइड क्रोमोसोम्स। डिप्लॉइड क्रोमोसोम्स उसके आधे को हम क्या कहते हैं, हैप्लॉइड। एग्जाम्पल के तौर पे आप लोगों को सभी, सभी को पता है कि यार ह्यूमंस जो होते हैं ना, ह्यूमंस के अंदर 46 क्रोमोसोम्स प्रेजेंट है, तो टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स कितने हैं, 46। तो ये डिप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम हो गया, डिप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम हो गया। ठीक है, अगर बात करें गैमीट्स जब बनते हैं, अगर मैं बात करूं गैमीट्स की, ह्यूमंस के अंदर ही जब गैमीट्स बनते हैं तो मियोसिस होता है। मियोसिस कब होता है, जब गैमीट्स बनते हैं। गैमीट्स बनने के टाइम पे यहाँ पे तेईस तेईस क्रोमोसोम्स हो जाते हैं। ठीक है, तेईस तेईस क्रोमोसोम्स हो जाते हैं, 46 क्रोमोसोम्स हैं। ठीक है, तो गैमीट्स बनने के बाद यहाँ पे आधे आधे क्रोमोसोम्स हो जाते हैं, अब तेईस तेईस चले गए। सो इस कंडीशन को हम कहते हैं haploid number of chromosome, haploid number of chromosomes. Humans के अंदर बेटा जी 46 क्रोमोसोम्स होते हैं। किसी भी ऑर्गेनिज्म के टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स को हम डिप्लॉइड नंबर कहते हैं और उसके आधे क्रोमोसोम को हम हैप्लॉइड कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर कोई एक एनिमल ऐसा है जिसके अंदर टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स 200 हैं और मैं आप लोगों से पूछूं कि उसका डिप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम क्या होगा, तो आप लोग क्या बोलेंगे, आप लोग बोलेंगे 200। अगर मैं आप लोगों से पूछूं उसका हैप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम क्या होगा, आप बोलेंगे सर 100। हैप्लॉइड वर्ड जो है लिया गया है हाफ से, हैप्लॉइड हाफ से लिया गया है, यानी कि टोटल का आधा इज हाफ। ठीक है, डिप्लॉइड जो है it is basically total number of chromosomes. तो in case of, in case of mitosis हमारा सेल जो होता है डिवीजन के बाद भी, अगर आप यहाँ पे देखेंगे, अगर यहाँ पे सेल डिप्लॉइड है तो डिवाइड होने के बाद भी वो कैसा रहता है, डिप्लॉइड ही रहता है, चार ही नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं। मियोसिस में अगर देखेंगे आप, पहले सेल डिप्लॉइड था, डिवाइड होकर नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स आधे हो गए हैं, तो अब ये सेल कैसा हो चुका है, हैप्लॉइड हो चुका है। अब ये सेल कैसा हो चुका है, हैप्लॉइड हो चुका है। तो मियोसिस के अंदर बेटा जी क्या होता है हमारा, यहाँ पे हमारा पहली बात तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स आधे हो जाते हैं, डीएनए जो है वो एक्सचेंज होता है, ठीक है, और इसी एक्सचेंज ऑफ डीएनए की वजह से हमारा जो हमारी जो नए, मतलब कह सकते हैं क्योंकि गैमीट्स बन रहे हैं, यही फ्यूज करके नए इंडिविजुअल बनाएंगे, इसी एक्सचेंज की वजह से हमारे अंदर नए नए चेंजेस आते हैं या नए नए कैरेक्टर्स हमें देखने को मिलते हैं, वेरिएशंस जिसको कहते हैं, यानी कि चेंजेस देखने को मिलते हैं, ठीक है। यही वजह है कि आप कभी भी अपने पेरेंट्स से मैच नहीं करते हैं, यही एक वजह है, ठीक है। शर्मा जी का बेटा शर्मा जी की तरह नहीं दिखता है, वर्मा जी का बेटा वर्मा जी की तरह नहीं दिखता। क्या वजह है? यही वजह है कि मियोसिस की वजह से गैमेट्स बन रहे हैं, ठीक है। ये यहाँ तक बात होती है। I hope आपके दिमाग में ये सब कुछ जो है जा चुका है। सो, एक बारी अगर आप लोग फिर से देखना चाहेंगे तो मैं आप लोगों को मियोसिस फिर से दिखा देता हूँ। अक्सर बच्चे पूछते हैं कि हाँ सर मियोसिस में ना ऐसा ऐसा हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है। सो, मैं आप लोगों को एक बार फिर से यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये मियोसिस का एक बार वीडियो है, ठीक है। सो, यहाँ पे आप लोग एक मिनट रुकिए, यहाँ पे आप लोग इस वीडियो को देख सकते हैं। चलो, सो, अभी अगर आप यहाँ पे देखेंगे ध्यान से तो जो क्रोमोसोम है ना बेटा, वो एकदम पूरे के पूरे लाल हैं और एकदम पूरे के पूरे नीले हैं, ठीक है। लेकिन अब धीरे धीरे अगर आप यहाँ पे देखेंगे ध्यान से, ठीक है, धीरे धीरे अगर यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, सो अब ये देखो, अब ये क्या, ये जो बाकी का सारा प्रोसेस है ना बेटा, आप लोगों को ये जानने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप लोगों को अभी इतना डिटेल में नहीं पढ़ना है, अभी आप लोगों को इतना डिटेल में नहीं पढ़ना है, ठीक है। देखो अब ये देखिए, अब यहाँ पे क्या हुआ, जेनेटिक मटेरियल थोड़ा सा, ये डीएनए जो है थोड़ा सा चेंज, एक्सचेंज हो गया, ठीक है। अब कुछ बच्चे होते हैं ना, वो बोलते हैं कि सर थोड़े थोड़े तो दिखते हैं मम्मी पापा की तरह। बेटा थोड़े थोड़े तो दिखेंगे ना, क्योंकि असल में क्या है कि पूरा का पूरा डीएनए तो सेम ही है ना, बस कुछ जगह पे तो चेंज आया है ना, तो थोड़े थोड़े तो मम्मी पापा जैसे दिखते हैं, वो तो जाहिर सी बात है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। हमें भी बोला जाता है कि भाई आप जो है अपने मम्मी पे गए हैं, आप अपने पापा पे गए हैं, आपके बाल जो है आपकी मम्मी जैसे हैं, आपकी आंखें जो है आपके पापा जैसे हैं, थोड़े थोड़े तो जाएंगे, बट एकदम same to same mummy papa जैसे नहीं होते हैं हम। और उसका क्या रीज़न है, क्योंकि जब रिप्रोडक्शन होता है तो उस दौरान मियोसिस होता है, ठीक है, और मेल और फीमेल गैमेट्स फ्यूज करते हैं तभी नया इंडिविजुअल बनता है इन केस ऑफ ह्यूमंस। तो जब गैमेट्स बन रहे हैं उस दौरान मियोसिस हो रहा है, और मियोसिस के दौरान जो है ना वो क्या होता है, डीएनए जो है एक क्रोमोसोम से दूसरे क्रोमोसोम में चेंज होता है, और इस चेंज की वजह से हमें अंदर, हमारे अंदर जो है नए नए कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं, यही वो रीज़न है। सो अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अपना ये जो है पूरा का पूरा सेल जो है डिवाइड कर जाएगा, ठीक है। ये देखो पूरा का पूरा सेल जो है ये डिवाइड कर गया, दैट्स इट. इतना ही आप लोगों को यहाँ पे समझना था, और यहाँ पे हमारा सेल डिवीजन वाला टॉपिक भी जो है वो पूरा का पूरा होता है फिनिश, ठीक है।
आ, कल हमारा सैटरडे है तो कल क्लास होगी नहीं, आज ये सैटरडे का लास्ट लेक्चर था। मंडे से इस वाली क्लास में क्या कहते हैं, आ, स्वाति मैम आ जाएंगी, तो वो आप लोगों को केमिस्ट्री करवाएंगी। सो उम्मीद करते हैं कि biology का ये वाला चैप्टर जो है आप लोगों को पूरा का पूरा समझ में आ चुका है। क्वेश्चन आंसर्स भी मैंने आप लोगों को करवा दिए हैं बहुत सारे, ठीक है, एंड बाकी सारी चीज़ें जो हैं वो सब भी बता दी हैं। आप लोगों को क्या करना है, अब इस चैप्टर का रिवीजन कर लेना, और उसके बाद जब केमिस्ट्री खत्म हो जाएगा तो हो सकता है फिजिक्स वाले सर आ जाएं, एंड फिर बाद में फिर से मैं आ जाऊँ, ठीक है। सो अभी थोड़ा टाइम लगेगा हमें वापस आने में, वरना मैं क्या कहते हैं दो बजे आप लोगों के वायरल इवेंट्स बीच बीच में ले-, अ, लेता रहूँगा। मेरे दो बजे वायरल इवेंट्स होंगे यूट्यूब वगैरह पे भी और ऐप पे भी। सो दो बजे कभी मैंने क्या कहते हैं माइटोसिस मियोसिस के बारे में बात कर ली, कभी मैंने टिश्यूज़ वाला चैप्टर जो है उसके कुछ टॉपिक उठा के बात कर ली। सो हफ्ते में छः दिन, सात दिन वहाँ पे भी वायरल इवेंट्स होंगे, तो हो सकता है तीन दिन मैं नाइन्थ क्लास का कर लूँ, तीन दिन मैं टेंथ क्लास का कर लूँ। सो ऐसा नहीं है कि मैं बिल्कुल ही जा रहा हूँ आप लोगों की ज़िंदगी से, दो बजे हम लोग मिल सकते हैं, ठीक है। सो मिलते हैं आप लोगों से अब दो बजे के टाइम पे, जब भी वायरल सेशन होगा मैं मतलब मैम को बोल दूंगा आप लोगों को इन्फॉर्म कर दें, सो हम उस टाइम मिल लिया करेंगे, ठीक है। हफ्ते में क्या कहते हैं दो तीन बारी तो मिल लिया करेंगे दो बजे। बाकी क्या कहते हैं आ, मिस मत करना ज़्यादा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि क्लास रेगुलरली नहीं होगी, हफ्ते में दो तीन बारी तो हो ही जाएगी, तो उसमें आ जाएंगे, ठीक है। तब तक के लिए bye and thank you so much.